Friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको paneer butter masala की रेसिपी बताऊंगी। इसके लिए मैंने पाँच टमाटर ले लिया है और हर एक टमाटर पे आपको तीन काजू ले लेना है और हर दो टमाटर पे आपको एक लहसुन ले लेना है और पाँच टमाटर के लिए आपको तीन खड़ा लाल मिर्च ले लेना है और लाल मिर्च का बीज आपको निकाल लेना है। तो ये इसका कैलकुलेशन है, आप इस तरीके से बनाएंगे। और आपके पास दो से ढाई सौ ग्राम अगर पनीर है ना तो इतना एनफ है बनाने के लिए, इतना ही होना चाहिए ग्रेवी के लिए। और ये लाल मिर्च का जो बीज है ना वो आपको निकाल लेना है, नहीं तो वो बहुत ही तीखा हो जाता है। तो इसके लिए आपको इसका तीखापन कम करने के लिए आपको इसको निकाल लेना है। तो हर एक टमाटर पे तीन काजू होना चाहिए और पांच टमाटर के लिए आपके पास चार प्याज होना चाहिए। तो ये है इसका कैलकुलेशन, आप वीडियो अच्छे से देख लीजिएगा। इसके बाद आपको इसमें घी ऐड करना है। आपके पास घर की घी हो या देसी घी हो तो आप उसको कढ़ाई में ले लीजिए और आपको इसकी ग्रेवी के लिए मसाला रेडी करना है। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं ना कि आप घी अच्छे क्वांटिटी में यूज़ करिएगा। आप चाहें तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी बेस्ट है तो आप घी ही लीजिएगा। और घी अच्छे से जब हीट हो जाए ना तो उसके बाद इसमें आपको ग्रेवी के लिए सारी चीज़ें करनी है। तो इसमें मैंने जीरा ऐड कर दिया है। जीरा जब अच्छे से फूट जाए तो आप इसमें लौंग इलायची दोनों ऐड कर सकते हैं। मैंने सिर्फ इलायची एक ऐड किया है और मैंने दो हरा मिर्च और तीन जो लाल मिर्च था ना मैंने वो ले लिया है। पांच टमाटर है तो तीन लाल मिर्च होना चाहिए और दो हरा मिर्च होना चाहिए। आपको इसको अच्छे से भून लेना है, थोड़ा सौते कर लेना है और उसके बाद आपको ना इसमें प्याज ऐड करना है। प्याज जो है ना वो बारीक चॉप करने की नीड नहीं है, आप मोटे मोटे चॉप करके इसमें ऐड कर दीजिए। और प्याज को ना हल्का पिंकिश कलर में आना चाहिए, प्याज बहुत नहीं भुनना चाहिए। प्याज का जो खुद का जो उसका जो फ्लेवर होता है ना, प्याज का जो फ्लेवर, वो फ्लेवर थोड़ा कम होना चाहिए। और इसी टाइम पे आपको लहसुन भी ऐड कर देना है। और जो काजू है ना, काजू जितना आपने काजू लिया ना, पर टमाटर हमने तीन काजू लिया है, तो आपको काजू भी ऐड कर देना है और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है। और बहुत ज़्यादा नहीं भूनना चाहिए प्याज। प्याज सिर्फ इतना कि वो अपना पानी छोड़ के और पानी उस, उसका सूख जाए और वो थोड़ी पिंकिश कलर में हो जाए। और इसी टाइम पे आपको नमक भी ऐड कर देना है कि प्याज अच्छे से पक जाए। आपको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, जैसे आप बहुत सब्जी के लिए जैसे भूनते हैं ना, लाल हो जाती है प्याज, उस तरीके से आपको इसमें नहीं भूनना है। इसको आपको ग्रेवी बनाना है, इसलिए आपको बहुत हल्का ही भूनना पड़ेगा। और इसी जब ये भून जाए ना, उसके बाद टमाटर जो आपने लिया है ना पांच, उसको मोटे मोटे ही, बहुत बारीक चॉप करने की नीड नहीं है। आप उसको भी इसमें डाल दें और उसके बाद अच्छे से आपको इसको पका लेना है। तो क्या होता है ना कि दो चीज़ें होती हैं, paneer butter masala में और पनीर मखनी में। क्या होता है कि आप रेस्टोरेंट में जाओगे ना तो आपको दोनों ही टेस्ट सेम लगने लगता है, लेकिन दोनों में बहुत डिफरेंस होता है। डिफरेंस ये होता है कि paneer butter masala को दो बार तड़का दिया जाता है और पनीर पनीर मखनी को एक ही बार तड़का दिया जाता है। तो वो मैं आपको प्रोसेस धीरे धीरे बताती रहूँगी। तो आप देख सकते हैं कि जो प्याज है ना, वो पिंक कलर का हो गया है। बहुत नहीं भुना है, बस पिंक हुआ है। तो इसी टाइम पे हमें टमाटर चॉप किया हुआ मोटे मोटे चॉप करके आपको इसमें ऐड कर देना है पाँच टमाटर। और टमाटर अच्छे से पक जाना चाहिए। टमाटर अच्छे से अपना पानी रिलीज़ कर दे और प्याज और जो टमाटर का फ्लेवर है ना, वो मिक्स हो जाना चाहिए। और जब तक ये हो रहा है तो हमें मसाले रेडी करने हैं। तो मैंने इसमें धनिया पाउडर ले लिया है और दो बड़े चम्मच मैंने दही ऐड कर दिया है। आप इसमें तीन भी ऐड कर सकते हैं, जैसा आपका पनीर हो ना उस हिसाब से। तो मैंने तीन ऐड कर लिया क्योंकि पनीर ज़्यादा था, ढाई सौ ग्राम। और उसके बाद आप इसमें paneer butter masala मिलता है मार्केट में ना, वो आप इसमें ऐड कर दो। और और इसमें आप और भी जैसे किचन किंग भी ऐड कर सकते हैं, सब्ज़ी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इसमें सब्ज़ी मसाला जो मार्केट में अवेलेबल है, मैंने वही ऐड कर दिया। आप घर पे भी बना हुआ सब्ज़ी मसाला ऐड कर सकते हैं। और इसमें मैंने दो क्यूब बटर का मैंने इसमें ऐड कर दिया है। ये नीड नहीं है कि बटर अच्छे से मिक्स हो जाए। बटर खड़ा खड़ा भी रहे तो कोई नीड, कोई उससे प्रॉब्लम नहीं है। वो ग्रेवी जब बनेगा तो उसमें अच्छा इसका टेस्ट और फ्लेवर आता है। और आपको इस तरीके से पेस्ट बना के इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है at least for five to six minute कि सारे मसाले अच्छे से एक दूसरे में एक दूसरे का फ्लेवर अब्जॉर्ब कर लें। और ये आप देख सकते हैं कि ये टमाटर अब धीरे धीरे पानी छोड़ के और ये सारे फ्लेवर्स मिक्स होने लगे हैं। और इसके बाद आपको क्या करना है ना कि थोड़ी देर इसे फ्लेम को बंद करके और थोड़ी देर आपको ना ठंडा होने देना है। जब ठंडा हो जाए ना, उसके बाद इसको आप बारीक पीसना है। अब देखिए, इसमें क्या होता है ना कि आप बारीक पीस के इसको छान भी सकते हैं। जो मसाला होता है ना, उसको छान लिया जाता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा बारीक पीस रहे हैं ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप देख सकते हैं, इतना बारीक होना चाहिए। मैंने पनीर घर पे ही बनाया था और उसको मैंने बटर में हल्का सा सेक लिया है। उसके बाद फिर मैं पैन कढ़ाई रखूँगी और इसमें मैं घी डालूँगी। घी आपको अच्छे क्वांटिटी में डालना है। अब क्या करना है कि हमें ग्रेवी को अच्छे से पकाना है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि जो पनीर है ना, वो मेरा घर का बना हुआ पनीर था और मैंने उसको बटर में थोड़ी देर सेक लिया था। इसमें और ये ग्रेवी के लिए मैंने जीरा ऐड कर दिया है। इसमें आप लौंग, इलायची दोनों ऐड कर सकते हैं इस टाइम पे भी फ्लेवर के लिए, लेकिन मैं वो कुछ भी नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी इलायची डाला हुआ है। और ये जो अपने बटर वाली देखिए ना जो बटर और मसाले की जो हमने बनाई थी, पहले इसको अच्छे से आपको भून लेना है घी में। और उसके बाद जो आपने ग्रेवी बनाई है बनाई है ना उसकी प्याज की और टमाटर की जो प्यूरी बनाई है, वो बहुत ही बारीक होनी चाहिए और उसको भी आपको इसमें ऐड करके मसाले को अच्छे से भुनना है। वो तब तक कि पानी छोड़ना दे। आपको ये भी ध्यान रखना कि काजू जो होता है ना, वो पानी वो बहुत पानी सोखता है, बहुत थिक हो जाता है। और इसी टाइम पे मैंने हल्का सा हल्दी ऐड कर दिया है, क्योंकि मैंने हल्दी मसाले में नहीं ऐड किया था तो मैंने इस टाइम पे हल्दी ऐड कर दिया। आप मसाले में भी मिक्स करते टाइम भी हल्दी ऐड कर सकते हैं। और जो मैंने प्यूरी बनाई थी ना, प्यूरी बहुत ही बारीक पिसी होनी होनी चाहिए। उसमें मसाले बिल्कुल भी खड़े, टमाटर या प्याज खड़े नहीं होने चाहिए, बहुत ही बारीक पिसी हुई होनी चाहिए। और इसके बाद आपको इस तरीके से प्यूरी इसको अच्छे से भून लेना है। और आपको याद ये रखना है कि इसमें पानी बहुत ज़्यादा लगता है, क्योंकि काजू जो होता है ना वो थिक कर देता है ग्रेवी को। और नमक मैंने जो ऐड किया था ना, वो नमक इस टाइम पे भी ऐड आप टेस्ट अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। और इसमें थोड़ा मीठा फ्लेवर आता है, तो आप मीठे के लिए शुगर यूज़ कर सकते हैं, हनी यूज़ कर सकते हैं, या तो कंडेंस्ड मिल्क आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैंने हल्का ही शुगर यूज़ किया है, क्योंकि काजू मैंने एनफ अमाउंट में ले लिया था कि तीखा नहीं होगा मसाला, तो मैंने इस टाइम पे हल्का सा शुगर ऐड कर दिया। आपके पास तीन ऑप्शन है, या तो शुगर, हनी या फिर आप कंडेंस्ड मिल्क, कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है। मैंने काफ़ी से 10 से 15 मिनट मसाले को अच्छे से पका लिया है। उसके बाद मैं इसमें पनीर ऐड कर दूँगी और इसको भी मैं दो से तीन मिनट तक पनीर को मीडियम टू लो फ्लेम पे थोड़ी देर पकने दूँगी, ताकि पनीर जो है ना वो ग्रेवी को, जो प्यूरी बनी है, जो ग्रेवी बनी है ना, उसको एब्जॉर्ब एब्जॉर्ब कर ले और फ्लेवर बहुत अच्छा है। इसके बाद आप कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो, लेकिन उसका फ्लेवर मुझे पर्सनली नहीं पसंद है, लेकिन आप इस टाइम पे कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हो। उसके बाद आप इसको प्लेट में निकाल लो, धनिया आप इसमें ऐड कर दो और अमूल का जो क्रीम आता है ना, या घर का भी क्रीम आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो मैंने अमूल का क्रीम लिया, फ्रेश क्रीम, और मैं इसको इसमें ऐड कर दूँगी।
आ, तो ये रहा मेरा वीडियो और thank you for watching my video. अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो please do like share and comment to my channel and please do subscribe also. तो आप प्लीज़ इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही टेस्टी आपको रेस्टोरेंट स्टाइल में paneer butter masala घर पे ही रेडी हो जाएगा। तो thank you for watching.